आज जय श्री राम के नारे से पूरा देश गूंज रहा है। पूरे भारत में एक ऐतिहासिक दिन है। वहीं राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि भगवान राम का मंदिर देश में एकता और भाईचारे का प्रतीक बन सकता है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने सोशल मीडिया के ज़रिए कहा कि भगवान राम हमारी संस्कृति और सभ्यता में एक अद्वितीय स्थान रखते हैं। उनका जीवन हमें सच्चाई, न्याय, सभी की समानता, करुणा और भाईचारा सिखाता है। हमें एक समतामूलक समाज की स्थापना करने पर ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता है। साथ ही भारतीय जनता पार्टी की उपाध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने कहा कि वन नगरी अयोध्या में मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम विराजने वाले हैं। आज के इस ऐतिहासिक, अद्वितीय, कल्याणकारी एवं शुभ दिन पर मैं अत्यंत भावुक व आनंदित हूँ। राम मंदिर भूमि पूजन के शुभ अवसर पर उन्होंने लोगों को शुभकामनाएँ भी दी। वहीं इस अवसर पर नेता प्रतिपक्ष गुलाब चंद कटारिया ने सभी देशवासियों को बधाई दी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भी आभार जताया। उन्होंने कहा कि उनकी कोशिश एवं आशीर्वाद से ये शुभ दिन देखने का अवसर मिला। आज भूमि पूजन के शुभ अवसर पर कई दिग्गजों ने देश के लोगों को शुभकामनाएँ दी। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.